Hello, welcome to my channel. तो आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही ज़्यादा यम्मी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो आपको सच में बनाने में पाँच मिनट से भी कम टाइम लगेगा और ये हमारे साइड पे इसे गुड़म्मा भी बोला जाता है। इसके लिए आपको ज़्यादा नहीं, चार से पाँच आम ले लेना या आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से भी ज़्यादा और कम करके भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको आम को धो लेना है अच्छी तरह से, उसके बाद इसे आपको छील लेना है। छीलने के हेल्प से इसका सारा छिलका आपको उतार लेना है और इसे आप बहुत ज़्यादा दिन के लिए भी स्टोर करके रख सकते हो। ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। ज़रूरी नहीं है कि आप फ्रीज़ में रखो, बिना फ्रीज़ के भी आप इसे स्टोर कर सकते हो। तो इसे छीलने के बाद आपको इसे कट कर देना है छोटे छोटे पीसेज में। उसके बाद चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। आपको एक पैन लेना, उसमें आपको दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालना है। उसके बाद एक छोटे चम्मच ज़ीरा और चार हरी लाल मिर्च। उसके बाद जब ये हल्का लाल हो जाए तो उसमें हमने जो आम काट के रखा था वो आम हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। जब तक ये सुनहरा लाल ना हो जाए तब तक हमें इसे भूनना है। ये बहुत अच्छी तरह से लाल हो चुका है तो हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और हमें दूसरा पैन लेने की ज़रूरत नहीं है, वही पैन में एक कटोरी गुड़ डालेंगे। गुड़ डालने के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसे बस ऐसे मिलाते तो ये हमारा गुड़ बहुत अच्छी तरह से पूरा मेल्ट हो चुका है तो हमें इसे अच्छी तरह से और होने देना है। उसके बाद जो हमने आम रेडी किया था उसे हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद आपको इसे चलाते रहना है कि ये नीचे सट ना जाए, जिससे ये जल ना जाए, इसीलिए आपको चलाते रहना है उसे। तो आपको इससे को कम से कम पाँच मिनट तक चलाना है और इसे बहुत अच्छी तरह से जब ये हो जाए तो मैं ज़्यादा नहीं, एक चुटकी नमक डालना है, जिससे आप एक छोटे से चम्मच से आपको नमक डालना है और नमक डालने के बाद आपको फिर से इसे मिलाना है। उसके बाद दो से तीन मिनट इसे बहुत अच्छी तरह से चलाना है और इसके बाद ये हमारा आमगुड़ा रेडी है। और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो और ये आप रोटी के साथ खाओ, बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है। तो ये हमारे आम की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताना और अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करना और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you, thank you for watching. एक बार तो ज़रूर ट्राई करना।